हाय गाइस, मैं हर्षी आज आपके लिए लेकर आई हूँ Poha की रेसिपी जो कि काफ़ी टेस्टी बनती है और हमारे चैनल की तरह ही इसका टेस्ट भी है HotandSweet। तो चलो देखते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन में ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल और साथ में एक कटे हुए आलू जिसको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिया है। साथ ही में हम ऐड कर देंगे छोटे छोटे टुकड़ों वाले गोभी। इन सबको एक बार हम अच्छे से चला लेंगे और अब हम ऐड कर देंगे दो चुटकी हल्दी पाउडर, आधी चमची अदरक लहसुन का पेस्ट। फ्लेम को यहाँ पर लो रखिएगा। इन सब को अच्छे से मिक्स कर लो। थोड़ा सा सॉल्ट, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड कर लेना। और अब फाइनली हमें इसे करना है लाल। मीडियम टू लो फ्लेम पर आप चलाते हुए इसको हल्का सा कलर आने तक फ्राई कीजिए, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ। ढकने वकने की ज़रूरत नहीं है। और इसको मैंने साइड कर दिया ताकि एक्सेस ऑयल जो है वो निकल आए। अब हम इसको एक साइड में रख देते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया है डेढ़ कप पोहा, यानी चिवड़ा भी इसको कहते हैं, बहुत से लोग बिहार साइड में चिवड़ा कहा जाता है इसको। और इसको हम बहुत अच्छे से वॉश कर लेंगे। ज़्यादा देर तक नहीं धोना है, बस एक बार आपको धोना है कुछ सेकंड्स के लिए, जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ धोने का प्रोसेस। अगर आप ज़्यादा देर तक इसको पानी में रखोगे तो ये बहुत गीला गीला सा हो जाएगा और पोहे अच्छे नहीं बनेंगे। अब फटाफट से पानी ड्रेन होने के बाद आप इसको एक कटोरे में या बोल में ट्रांसफ़र कर लो। अभी आप देख सकते हो कि ये थोड़ा सा स्टिकी दिख रहा होगा आपको। इसी टाइम पर हम इसमें ऐड कर देंगे दो चुटकी हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करना है और साथ में ही हम ऐड कर देंगे आधी चमची आमचूर पाउडर, एक चमची चीनी। इन सब को आप इसमें मिला दो, बहुत अच्छे से मिक्स करना है आपको ताकि हर चीज़ का फ्लेवर जो है वो पोहे में एब्जॉर्ब हो जाए। और इसको मिलाने के बाद हम एक साइड छोड़ देते हैं और तब तक आगे का प्रोसेस देखते हैं। यहाँ पर ले लेंगे हम एक पैन और इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून रिफाइंड तेल, साथ में एक चौथाई चमची सरसों यानी राई दाना, एक चौथाई चमची ज़ीरा, दो सूखी हुई लाल मिर्च और थोड़ा सा हींग, दो चुटकी हींग डाल देंगे। सब इन सब चीज़ को डालते टाइम पे आप फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा। और थोड़ा सा हम यहाँ पर करी पत्ता डाल देते हैं, इससे जो है पोहे में बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। ज़रूरी नहीं है, अगर करी पत्ता नहीं है तो भी आप पोहा बना सकते हो। और थोड़ा सा फ्लेवर आने के बाद ऐड कर दो एक चॉप किए हुए प्याज। प्याज को ज़्यादा लाल होने तक नहीं पकाना है, बस हल्का सा सॉफ्ट होने तक हम पकाएंगे। यहाँ पर मैंने चार लहसुन की कली और एक फ्रेश वाली मिर्ची ली है, इसको अच्छे से कूट लिया है, क्रश कर लिया है और वो हम यहाँ पर ऐड कर देंगे इसमें। लहसुन का जो कच्चा वाला फ्लेवर आता है ना पोहे में, वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। दस सेकेंड तक लहसुन को पकाने के बाद हम ऐड करेंगे एक चौथाई चमची धनिया पाउडर और एक चौथाई चमची किचन किंग मसाला।
इन मसालों को ज़्यादा नहीं, बस बीस से तीस सेकंड तक हम पकाएंगे लो फ्लेम पर। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी फ्रेश वाली धनिया की पत्ती। तो अब बारी आती है इसके अंदर पोहे ऐड करने की, जो कि हमने पहले से भिगो कर रखा था। इसको सिर्फ धोना है आपको, इसमें पानी बिल्कुल ज़्यादा रहना नहीं चाहिए जिससे कि पोहे गीले हो सकते हैं। आप धो करके फटाफट पानी ड्रेन कर लो। ऐड कर देना है यहाँ पर, मिक्स कर लो। और मिक्स करने के बाद हम ऐड कर देंगे इसके अंदर सब्ज़ी जो हमने पहले ही पका कर रखी थी, गोभी और आलू। आप इसके अलावा गाजर, मटर और भी कुछ डाल सकते हो। इनको मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा छिड़कूंगी इसके ऊपर पानी। मुझे पोहे थोड़े सूखे लग रहे थे तो मैंने पानी छिड़का, लेकिन अगर आपके पोहे गीले हों तो आप पानी बिल्कुल मत इसके ऊपर डालना। दो से तीन मिनट तक मैंने कवर करके छोड़ दिया है लो फ्लेम पर। और अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे एक चौथा हिस्सा नींबू का रस और थोड़ी सी फ्रेश वाली धनिया की पत्ती। मिक्स कर लो अच्छे से। पोहे आपके रेडी हो चुके हैं। सर्व करने से पहले मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बताऊंगी, जैसे कि अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती है तो आप सब्सक्राइब करना तो जानते ही होंगे, लेकिन बगल में जो बेल होता है ना उस पर ऑल पे सेलेक्ट करना इम्पॉर्टेंट होता है, तभी आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलेंगे, यानी कि जब भी मैं वीडियो डालूंगी आपको पता चलेगा। पोहे के ऊपर आपको डालना है थोड़ा सा रोस्ट किया हुआ मूंगफली और उसके ऊपर सेव या बीकानेर भुजिया जो होता है वो फाइनल टच के लिए। तो आपका ये गर्मा गर्म पोहा रेडी है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।